हेलो फ्रेंड्स, बर्ड स्केच बनाने के लिए सबसे पहले ओ शेप में बना लेना है और एक सीधी लाइन खींच देनी है। कुल मिलाकर आपको ओ की मात्रा बनानी है। पेट के लिए आपको सी शेप देनी है ताकि उसका पेट बन सके। चोंच के लिए आपको ट्रायंगल शेप बना लेनी है। ठीक है, यहाँ पर मैं फिनिशिंग दे रही हूँ। अगर आपकी ड्राइंग प्रॉपर नहीं लग रही है तो आप फिनिशिंग दे सकते हो। चोंच के लिए ट्रायंगल शेप बना लेना है। यहाँ मैंने ट्रायंगल शेप बना लिया है। बहुत ईजी है ड्राइंग बनाना बर्ड की। शेडिंग आपको कैसे करनी है वो मैं इसमें वीडियो में बताऊंगी। कोई भी नॉर्मल पेंसिल आप यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल पेन आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बिगिनर हैं तो पेपर यूज़ कर सकते हैं नॉर्मल। पैरों के लिए मैंने सिंपल लाइंस ड्रॉ करके पेपर पैर ड्रॉ कर लिए हैं। बाद में शेडिंग देकर इसको इम्प्रूव करूँगी। फाइन लाइंस देने के लिए मैंने मैकेनिकल पेंसिल का यूज़ किया है। मीन्स ये पाँच या दस रुपए की आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप पर मिल जाएगी। जो सबसे फाइन लाइंस देगी वही मैंने यूज़ की है यहाँ पर। तो आप भी सबसे बारीक वाली पेंसिल की नोक यूज़ करके यहाँ पर फाइन लाइंस दें, क्योंकि जब होता यह है कि जब फर्दर वाली ड्राइंग आप बना रहे होते हो तो बहुत आपको बारीक लाइंस देनी होती हैं। जितना बारीक लाइंस देंगे उतना ज़्यादा आपका फ़र वाला ड्राइंग अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मैंने फाइन लाइंस देने के बाद अच्छे से ब्लेंडिंग कर दी है पेपर स्टम्प से, और जहाँ जहाँ रिक्वायरमेंट लग रही है मैं पेंसिल को वापस वहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। कहीं कहीं पर मैंने चारकोल पेंसिल का भी यूज़ किया है डार्कनेस देने के लिए। आप भी चारकोल पेंसिल यूज़ कर सकते हो या ब्लैक पेन यूज़ कर सकते हो या black dark black pencil use कर सकते हो या उसको ज़्यादा डार्क चला सकते हो। अगर आपको लगता है कि भाई आपके पास नहीं है चारकोल पेंसिल तो कोई बात नहीं। ब्लेंडिंग करने के लिए पेपर स्टैम्प का यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आप बिगिनर हैं तो आप ईयरबड का यूज़ कर सकते हैं, जो कान साफ़ करने वाली ईयरबड होती है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत महंगा सामान ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है अगर आप बिगिनर हैं तो। यहाँ पर फाइन लाइंस दे रही हूँ मैं, बहुत ज़्यादा फाइन लाइंस देनी है क्योंकि फ़र वाली ड्राइंग में बहुत फ़र दिखाने के लिए फाइन लाइंस देनी होती है। कहीं कहीं इरेज़र यूज़ करके वाइटनेस दे रही हूँ। तो जहाँ जहाँ आपको रिक्वायरमेंट लगे वाइटनेस देनी है आप इरेज़र को फाइनली चला सकते हैं और डार्कनेस देने के लिए पेंसिल को डार्क चला सकते हैं। इस तरह आपकी फ़र वाली ड्राइंग रेडी हो जाएगी, क्योंकि शुरुआत में थोड़ा सा प्रैक्टिस लगेगा फ़र वाली ड्राइंग। बस इतना ध्यान रखिएगा कि आपको फ़र दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा फाइन लाइंस और बहुत ज़्यादा इरेज़र का यूज़ करना है, अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है ईयरबड की मदद से अगर आपके पास पेपर स्टम्प नहीं है तो। ओके, तो इससे भी बहुत अच्छी ब्लेंडिंग हो जाती है। ऐसा नहीं है कि आपका पेपर स्टम्प नहीं होगा तो आपका ब्लेंडिंग नहीं हो सकता, इससे भी बहुत अच्छी ब्लेंडिंग होती है। जहाँ वाइट लाइंस देनी है वहाँ पर मैंने एक्रेलिक कलर का भी यूज़ किया है, क्योंकि मुझे लग रहा था इरेज़र से इतना ज़्यादा वाइटनेस नहीं है मिल रहा है, तो मैंने वाइट एक्रेलिक कलर यहाँ यूज़ किया। आप वाइट पोस्टर कलर भी यूज़ कर सकते हो।
और इसको फिनिश लुक देने के लिए या वाइट सॉफ्ट पेस्टल भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने वापस से पैरों को प्रॉपरली शेप देने के लिए वापस यहाँ पर मैकेनिकल पेंसिल बारीक लाइन करी है। आप बारीक पेंसिल यूज़ कर सकते हो, नोक पेंसिल बना के उसकी नोक बना के अच्छे से उसको फाइन लाइंस दे सकते हो। यहाँ पे बस पेपर स्टम्प से मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से ब्लेंडिंग कर दी है। अब मुझे इसकी ब्रांच बनानी है। तो ब्रांच बनाने के लिए यहाँ ये वापस मैं यहाँ पर वाइट जेल पेन यूज़ कर रही हूँ, जहाँ मुझे वाइटनेस देंगी, पर वो इतने इफ़ेक्टिव नहीं था, इसलिए मैंने एक्रेलिक कलर यूज़ किया। तो ब्रांच बनाने के लिए मैं वापस एक ओवल सर्कल बनाऊँगी और नीचे दो परपेंडिकुलर लाइंस खींच दूँगी। तो यहाँ पर भी मैंने ऐसा ही किया है। ड्राइंग कंप्लीट होने के बाद वापस से आपको पेंसिल से शेडिंग देनी है, मतलब कहीं कहीं आपको पेंसिल चलानी है, सारे में नहीं चला देनी है कि सारे में आपको पेंसिल चला देनी, कहीं कहीं आपको पेंसिल चलानी है। और फिर पेपर स्टम्प की मदद से या कॉटन बड की या बड की मदद से आप उसको ब्लेंड कर दीजिए। जहाँ वाइटनेस देनी है वहाँ white acrylic colour, white poster colour या फिर इरेज़र की मदद से वाइटनेस देने के लिए उसको इरेज़ कर दीजिए। बर्ड हमारा बनकर रेडी है। आपको कैसा लगा बताइएगा, और आप सीख पाए या नहीं ये भी बताइएगा। अगर आपको डिफ़िकल्ट लगा तो वो भी बताइएगा। मैं अगली बार से और अच्छा ट्यूटोरियल बनाने की कोशिश करूँगी। Thank you and keep watching and keep supporting.